Hello everyone, welcome back to my youtube channel. Episode की स्टार्टिंग में हम देखते हैं जहां जीन हेना को किस करता है, तब हेना दूर होकर उसके घर से भागकर बाहर आती है क्योंकि उसे लग रहा था कि कर्ज के वजह से वो डॉग बन जाएगी। उसके बाद वो बिल्डिंग के पीछे जाकर कुछ देर तक वेट करती है, लेकिन वो डॉग नहीं बनती है, जिससे हेना शॉक होती है। उसके बाद हम हेना को यूना और डोंगशोल के साथ देखते हैं, जहां हेना इसके बारे में उनको बताती है, जहां यूना खुश होकर कहती है तुम्हारी किस हो गई, लेकिन तुम अभी तक चेंज क्यों नहीं हुई हो, तुम डॉग क्यों नहीं बनी। तब हेना कहती है मुझे भी नहीं पता। तो डोंगशोल कहता है तुमने तो अपना कर्ज बहुत पहले ही तोड़ दिया था ना मैथ्स टीचर के साथ। ये सुनकर वो दोनों शॉक होते हैं और यूना कहती है ऐसा कब हुआ, हेना तो हिस्ट्री टीचर को डेट कर रही है। ये सुनकर डोंगशुल कंफ्यूज हो जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं जहां हेना स्कूल जा रही थी, तब जिन को देखकर वो उसे छुपने लगती है। वहीं स्कूल में भी जब भी हेना को जिन दिखता है वो उसे इग्नोर करने का ट्राई करती है और वो जिन से छुपने लगती है। तब जिन उसके पास जाता है और उससे पूछता है क्या तुम मुझे अवॉइड कर रही हो, प्लीज़ मुझे अवॉइड मत करो, इससे मेरी फीलिंग हर्ट होती है। और जिन कहता है मुझे पता है तुम कंफ्यूज हो इस मोमेंट में, लेकिन मैं तुम्हारा वेट करूँगा जब तक तुम अपनी मिसिंग पीस को ढूंढ नहीं लेती हो। तुम कैसा फील करती हो तब तक के लिए प्लीज़ मुझे अवॉइड मत करो। और वो वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हम डोंगचुल को देखते हैं, वो गाना बजाकर डांस कर रहा होता है। वहीं वो हेना का सामान देख रहा था। तब उन्हें हेना के सामान में हेना और जिन के साथ की फ़ोटो मिलती है और वो कहते हैं मैं सही कह रहा था। उसके बाद डोंगशुल फ़ोटो लेकर हेना के स्कूल जाते हैं। तभी उन्हें वाइस प्रिंसिपल मिलते हैं जो डोंगशुल को स्मेल करके समझ जाते हैं कि वो पहले डॉग था। तब डोंगशुल कहता है मैं यहाँ मिस हेना से मिलने आया हूँ, मुझे वो कहाँ मिलेगी। और वो फ़ोटो को दिखाकर कहता है ये मेरी भांजी है। फ़ोटो को देखकर वाइस प्रिंसिपल शॉक होते हैं और फ़ोटो को अपने पास ही रख लेते हैं। फिर वो डोंगशुल को खाने के लालच देकर लेकर जाते हैं। उसके बाद हम हेना और श्योंग को देखते हैं, जहां श्योंग हेना से पूछती है क्या रिलेशनशिप में कोई प्रोग्रेस हुआ, क्या बोगम रिलेशनशिप में किसके बिना ओके है। तब हेना कहती है मैंने अभी तक नहीं पूछा है, लेकिन मेरे ख्याल से अभी मैं ठीक हूँ। फिर वो डोंगशुल की कही हुई बात को याद करती है, साथ ही जीन की बातों को भी। उसके बाद हम बोग्यम और प्रिंसिपल को देखते हैं, जहां वो दोनों बात कर रहे थे। वाइस प्रिंसिपल कहते हैं मुझे डर है कि हेना को अपनी मेमोरीज याद आएगी, इसलिए मैंने उसे डराने के लिए ऐसा किया।
वहीं हम डोंगशुल को देखते हैं, उसकी आवाज़ चली गई होती है। वो बस डॉग की भाषा में भौंक कर यहाँ वहाँ भाग रहे होते हैं परेशान होकर, और वो हेना को ढूंढ रहे होते हैं। वहीं हम युंगशाई को देखते हैं, वो स्टूडेंट्स को डांस सिखा रही होती है। वहीं जब वो बाहर जाती है तब वो डोंगशुल से टकरा जाती है। यहाँ दोनों एक दूसरे को देखते हैं। फिर डोंगशुल वहाँ से चला जाता है। उसके बाद जब डोंगशुल पानी पी रहा था तब हेना उन्हें देखकर उनके पास आती है। तब डोंगशुल रोते हुए उसे हग करता है। तो हेना पूछती है क्या हुआ आपको? तब डोंगशुल भौंक कर बोलने की कोशिश करता है, लेकिन हेना को कुछ समझ में नहीं आता है। तब हेना उन्हें टाइप करके बताने कहती है। तब डोंगशुल वो भी नहीं कर पाता है क्योंकि वो लिखना भी भूल गया होता है। फिर डोंगशुल हेना को प्रिंसिपल का कार्ड दिखाकर इशारे से बताता है इसने मेरी आवाज़ को लिया है। पहले हेना को उनकी बातों में भरोसा नहीं होता है। तब डोंगशुल गुस्सा होने लगता है। तब हेना कहती है ठीक है मैं उनसे बात करूंगी, आप अब सेफली घर जाइए। उसके बाद हेना प्रिंसिपल के ऑफिस बात करने जाती है जहां प्रिंसिपल नहीं होते हैं, लेकिन हेना को वहां अपनी और जिन की फ़ोटो दिख जाती है। साथ ही उस फोटो के पीछे शियोहा कपल लिखा हुआ होता है। ये देखकर हेना शौक रह जाती है और उसे जिन की कही हुई बातें याद आती है। वहीं जब वो जा रही थी सामने से बोग्यम उसके पास आता है। तब हेना को वही सीन याद आता है जहां हेना उससे कहती है तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? तब बोग्यम कहता है तुम चूज करो अपनी फैमिली के ऊपर से कर्ज को तोड़ना या जिन को। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है जहां बोग्यम कहता है ये सब तुम्हारे साथ तुम्हारे सेल्फिश चॉइस के वजह से हुआ है, और वो वहां से चला जाता है। तब हेना पीछे पीछे बोग्यम के साथ बेसमेंट में जाती है और पूछती है तुम क्या कहना चाहते हो? तब बोग्यम कहता है तुमने जिन को छोड़ दिया। तब हेना कहती है सो मैं और जिन कपल थे और अंकल भी इसके वजह से इंसान बने, मुझे मेरी खोई हुई मेमोरीज वापस चाहिए। तब बोग्यम कहता है क्या तुम्हें यंग लेडी को पहाड़ के ऊपर से धक्का देने का मेमोरीज भी वापस चाहिए? तब हेना पूछती है तुम क्या कह रहे हो? तब बोग्यम कहता है अगर तुम्हें सब जानना है तो उसी माउंटेन में आना। तब हेना कहती है मैं जाऊंगी, मुझे नहीं पता तुम क्या सोच रहे हो, लेकिन तुम जो सोच रहे हो वैसा ही नहीं होगा। अभी मैं और जिन दूर है, लेकिन लास्ट में हम दोनों एक दूसरे से मिलेंगे। और हेना वहाँ से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम जिया को देखते हैं, वो पास के सीन के बारे में सोच रही थी। उसके बाद हम बोग्यम को देखते हैं, वो एक बॉक्स को खोलकर शोयंग के स्कर्ट को देखते हुए कहता है मैं इन दोनों को कितना भी कर्ज दूँ, उनकी मेमोरीज इरेज करूँ, वो दोनों एक दूसरे से फिर से प्यार कर बैठेंगे, इसलिए अभी मुझे कुछ और करना पड़ेगा। उसके बाद हम एक लड़की को देखते हैं, वो शूटिंग कर रही होती है।
फिर वो जिया के पास जाती है और उससे कहती है, हमारा क्लब एक हॉरर स्टोरी शूट करना चाहता है, माउंट हुंगी में एक एबेंडेड हॉन्टेड घर है। तब जिया पूछती है, तुम्हें इसके बारे में किसने कहा? तब वो लड़की कहती है, वाइस प्रिंसिपल ने कहा। तब जिया पूछती है, क्या उन्होंने तुम्हें कहा मुझे भी अपने साथ लेने के लिए? तब वो लड़की मना करती है और वो कहती है, चिंता मत करो, डेंजर नहीं है, मिस हेना भी हमारे साथ जाएगी। वहीं हम उस लड़की को हेना के साथ देखते हैं, जहां वो हेना को अपने साथ चलने के लिए पूछती है, जिसके लिए हेना मान जाती है। उसके बाद हम फिर से जिया को देखते हैं, वो बेसमेंट में जाती है, जहां वो देखती है वहां कोई सामान नहीं है, पूरा रूम खाली है। उसके बाद हम जिया को जीन के साथ देखते हैं, जहां जिया कहती है बोग्यम एन की तैयारी कर रहा है, मिस हेना की मेमोरी को इरेज करना एन नहीं था। तब जीन पूछता है वो और क्या प्लानिंग कर रहा है? तब जिया कहती है मिस हेना उन स्टूडेंट के साथ माउंटेन नहीं जा सकती है, ये वही माउंटेन है जहाँ बोग्यम माउंटेन स्प्रिट था और वही मैं अपने पास्ट लाइफ में मरी थी और मैं अपने पास्ट लाइफ में आपको और मिस हेना को भी देखा था, मुझे नहीं पता मैंने क्यों देखा था। तब जीन को हेना की कॉल आती है। उसके बाद जीन हेना के पास जाता है, जहां वो दोनों ब्रांच में बैठते हैं। हेना कहती है मैं श्योहा जाऊंगी, तुम पहले वहीं जाना चाहते थे ना, क्योंकि हम श्योहा कपल है ना, ये कैलेंडर में लिखा हुआ था, सॉरी मुझे बहुत देर से याद आया। तब जीन कहता है अभी लेट नहीं हुआ है। तो हेना कहती है मुझे उससे पहले एक जगह जाना होगा, मैं अपने मिसिंग पीस को ढूंढना चाहती हूँ। जीन कहता है ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, हम फिर से स्टार्ट कर सकते हैं, मत जाओ। तो हेना कहती है इस बार मैं खुद हमारे लिए चॉइस करना चाहती हूँ। तो जिन कहता है मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगा। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं हेना, जीन, यूल, जिया और बाकी स्टूडेंट्स माउंटेन जा रहे थे। वहीं जब वो लोग माउंटेन पहुंचते हैं तब वही लड़की टेम्पल के पास शूटिंग करने लगती है। ये टेम्पल वही होता है जहां सोयोंग अपने पास्ट लाइफ में पे करने जाती थी। वहीं जब वो लोग अंदर जाते हैं तब यूल और जिया को छोड़कर बाकी लोग डरने लगते हैं। वहीं जिन यूल से पूछता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो, मैं तो यहाँ मिस हेना को प्रोटेक्ट करने आया हूँ। तब वो जिया की तरफ देखकर कहता है मुझे भी किसी को प्रोटेक्ट करना है। वहीं वो लड़की जिया से पूछती है क्या तुम यहाँ कुछ फील कर पा रही हो? तब जिया कहती है हाँ, कोई यहाँ छुपा हुआ है जो हमें देख रहा है। ये सुनकर सभी डरने लगते हैं। तभी पीछे से एक घोस्ट आता है जिसे देखकर सभी स्टूडेंट्स अलग-अलग तरफ भाग जाते हैं, जिससे हेना और जिन अलग-अलग होकर उन्हें ढूंढने लगते हैं। वहीं जिया और यूल एक साथ होते हैं और यूल जिया से कहता है मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। तब जिया कहती है वहाँ कोई भूत नहीं था, लोमड़ी था जो वाइस प्रिंसिपल थे। वहीं हम वाइस प्रिंसिपल को देखते हैं, वहीं होस्ट बने थे। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, उसके पैर में चोट लगा होता है जिससे वो बैठी हुई थी। तभी उसके पास जीन आता है और उससे पूछता है क्या तुम्हें चोट लगा है? तब हेना कहती है नहीं, बस मोच आया है। तब जीन उसके पैर को देखने लगता है। तब हेना को पास का सीन याद आता है। तब जीन पूछता है क्या तुम्हें कुछ याद आया? तब हेना कहती है पाँच सेकंड का। तब जीन कहता है पाँच सेकंड का याद करके तुम सैड हो गई और जब तुम्हें सब कुछ याद आ जाएगा तब क्या होगा? उसके बाद हम जिया और यूल को देखते हैं। जिया को पता चल जाता है कि बोगम आ गया है। वहीं हम बोगम को देखते हैं, वो अपने साथ कुछ स्टॉक लेकर आया था। उसके बाद हम फिर से जीन और हेना को देखते हैं, जहां हेना जीन से पूछती है क्या कोको मैं ही थी, क्या मैं क्यूट थी, तुमने इसलिए मेरा कर्ज तोड़ दिया होगा क्योंकि मैं क्यूट थी। तब जीन कहता है इजी नहीं था क्योंकि मुझे डॉग से डर लगता था। तभी उनके तरफ डॉग भागकर आ रहे थे, जो देखकर वो दोनों भागने लगते हैं। वहीं थोड़े दूर जाके हेना और दौड़ नहीं पा रही थी। वहीं दूसरी तरफ हम जिया को देखते हैं, वो भी भागकर माउंटेन के पास जाती है जहां बोग्यम उसे रोकता है। तब जिया उससे कहती है my Lord, जब भी मैं यहाँ आती थी आप ज़रूर आते थे। और यहाँ हम सोयोंग को देखते हैं, वो कहती है तुम कैसे हो, मुझे आने में लेट हो गया। वहीं बोग्यम सोयोंग को देखकर रो रहा था। उसके बाद हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है, जहां हम बोग्यम और सोयंग के साथ के सीन को देखते हैं, एक साथ पतंग उड़ाना, सोयंग का बोग्यम को किस करना। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, जहां वो जनरल से कहती है मुझे पता है सोयंग कहाँ है। तब जनरल उसके पास जाते हैं और कहते हैं अगर तुम मुझे झूठ कहोगे तो तुम भी सेफ नहीं रहोगे, वो कहाँ है। तब हेना अपनी गलती को रियलाइज करके कहती है मुझे नहीं पता वो कहाँ है। तब वो लोग उसे मार मार कर पूछने लगते हैं। तब हेना कहती है मैं उसे अपने साथ यहाँ लेकर आऊँगी। वहीं हम जिन को देखते हैं, उसे वो सिपाही हेना के बारे में बताता है। तब जिन उससे कहता है मुझे यहाँ से बाहर जाना होगा। तब वो सिपाही उसे बाहर निकाल देता है। वहीं हम हेना को देखते हैं, वो भागते हुए सोयंग के पास जाती है उसे भगाने के लिए, लेकिन सोयंग घर में नहीं होती है। वहीं बाहर उससे दोग्यू मिलता है। वहीं वहाँ जनरल और सिपाही आ जाते हैं और वो लोग सोयंग को ढूंढने लगते हैं।
वहीं डुगू डॉग और सोयन के पास जाता है, उसके पीछे हेना भी जाती है, साथ ही चैनल भी, और चैनल के लोग उसको खींचकर बाहर लेकर जाते हैं। तभी वहाँ जीन आता है और वो चैनल के गर्दन में तलवार रखकर हेना और सोयन को वहाँ से भागने कहता है। फिर वो लोग भागते हैं। वहीं वो तीनों भागकर पहाड़ के एंड पर पहुंच जाते हैं, जहां जीन सभी सिपाही से फाइट करता है, जिससे उसे भी बहुत चोट लगता है। वहीं वहां और भी सिपाही आ जाते हैं और वो लोग तीर मारने लगते हैं। तब जीन हेना को साइड में करके सोयंग के आगे आ जाता है। वहीं जब वो लोग तीर मारते हैं तब पहले तो जीन तीर को तलवार से रोक देता है, लेकिन फिर उसे भी तीर लग जाता है। तब जीन सोयोंग के आगे तलवार रखता है, जो बोग्यम देख लेता है। वहीं सोयंग जीन के हालत देखकर वो रोते हुए हेना को देखती है और खुद ही जीन के तलवार को अपने पेट में मार लेती है और वो हेना से कहती है, मेरा बच्चा चला गया, लेकिन हम तुम्हारे बच्चे को बचा सकते हैं, मुझे मरना होगा सभी के लिए। और सोयंग खुद ही नीचे गिर जाती है। वहीं बोग्यम वो देख लेता है और इससे उसे गलतफहमी होती है कि जीन ने सोयंग को मारा है और हेना ने उसे घाई से धक्का दिया है। उसके बाद हेना जीन को अपने साथ एक जगह लेकर जाती है। वहीं जीन की हालत बहुत ख़राब होती है। हेना रोते हुए जीन को बचाने की बहुत कोशिश करती है। तो जीन कहता है, जब मेरा बेबी इस दुनिया में आएगा तब उसे बताना कि मैं एक अच्छा इंसान था। और जीन भी मर जाता है। तब हेना बहुत रोती है। उसके बाद बोग्यम आकर हेना और उसके परिवार को गलतफहमी में कर्ज दे देता है। उसके बाद सीन प्रेजेंट में आता है। जब बोग्यम को सब कुछ पता चलता है तब वो शौक रह जाता है और वो बहुत रोता है और कहता है, तुमने खुद को क्यों मारा और मुझे क्यों छोड़ दिया, ऐसा क्यों किया? तब सोयंग कहती है, क्योंकि मैं हेना के बच्चे को बचाना चाहती थी। तब बोग्यम कहता है, तुम डिसीजन लेते समय एक बार भी मेरे बारे में नहीं सोचा। और वो वहाँ से जाने लगता है। तो सोयंग कहती है, क्या तुम मुझे बिना गुड बाय कहकर ही जाओगे? और वो उसके पास जाकर कहती है, हमारा प्ले टाइम ख़त्म हो गया, अभी तुम्हें घर वापस चले जाना चाहिए। वहीं बोग्यम बहुत रो रहा होता है। तब सोयंग उसे हग करती है। उसके बाद हम हेना और जीन को देखते हैं, जहां डॉग उनके ऊपर भौंक रहा था। तब जीन हेना के आगे आ जाता है और एक डॉग उनके ऊपर अटैक करने जाता है। तब जीन हेना को अपने सर से छुपा लेता है। तभी डॉग भी गायब हो जाता है और यहाँ हेना को सभी मेमोरीज याद आ जाता है, शुरू से लेकर अब तक की। और यहाँ हमें साथ साथ उन दोनों के सभी सीन भी दिखाए जाते हैं। उसके बाद हेना जीन से कहती है, इतने स्पीड में तब भी मैं नहीं दौड़ी थी जब मैंने तुम्हें किस किया था। तब वो दोनों एक दूसरे को हग करते हैं और जीन कहता है, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया।
और इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। और आगे क्या होता है जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.